वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
साइंस टेक सेक्शन का जुलाई मंथ 2023 का सबसे बड़ा करंट इवेंट चंद्रयान, इसके महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। थोड़ा बड़ा जरूर होगा लेकिन चंद्रयान से आप कुछ भी मिस नहीं करेंगे, कोई भी क्वेश्चन आ जाए चंद्रयान से तो आप इसको आंसर कर सकेंगे। तो इसकी सॉफ्ट लैंडिंग वगैरह बाकी है वो हम अगस्त में देखेंगे, लॉन्च से संबंधित और लॉन्च से पहले जो भी डिटेल है उसको कवर कर लेते हैं। तो लॉन्च डेट इसकी 14 जुलाई है 2023, 2:35 पे इसको छोड़ा गया था। लॉन्च स्थल श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से isro ने इसको छोड़ा। chandrayaan3 का प्रमोचन यान क्या है? L V M three M four, again L V M three M four इसका प्रमोचन यान है, ध्यान रखिएगा, जिसको लॉन्चर बोलते हैं। उसके बाद chandrayaan3 की तेईस अगस्त 2023 को लैंडिंग होनी है। पूरी यात्रा में 42 दिन लगने का अनुमान है, तो 23-24 कुछ भी हो सकता है। पहले पूछा जा चुका है चंद्रयान 2 के बारे में कि लैंडिंग कहाँ पे होगी, तो दक्षिणी ध्रुव यानी कि साउथ पोल के समीप होनी है, जिसको फार साइड कहा जाता है, ठीक है, far side of the moon में, साउथ पोल में इसकी लैंडिंग होनी है। english मीडियम में भी दिया हुआ है नीचे, आप यहाँ पे देख पाएंगे, ठीक है। और टोटल मास इसका उनतालीस सौ के जी, प्रोपल्शन मॉड्यूल इक्कीस सौ अड़तालीस के जी का, लैंडर मॉड्यूल सत्रह सौ बावन के जी का, रोवर यहाँ पे छब्बीस के जी का है। कुल मिलाकर chandrayaan3 इंडिया का थर्ड लूनर मिशन है और कुल मिलाकर सेकंड अटेम्प्ट है सॉफ्ट लैंडिंग अचीव करने का। अभी तक केवल 3 देश यहाँ पे सॉफ्ट लैंडिंग अचीव कर पाए हैं। भारत चौथा देश बन जाएगा अगस्त में अगर सॉफ्ट लैंडिंग यहाँ पे परफॉर्म कर पाए तो। चंद्रयान में तीन चीज़ें हैं, इंडिजिनस लैंडर मॉड्यूल है, प्रोपल्शन मॉड्यूल है और रोवर है, जिससे जो है सॉफ्ट लैंडिंग यहाँ पे करने वाले हैं। लैंडर का नाम विक्रम है और रोवर का नाम प्रज्ञान है। चंद्रयान 2 में भी यही नाम थे और इसी को कैरी फॉरवर्ड किया गया, बदला नहीं गया है। लैंडर विक्रम और रोवर को प्रज्ञान कहा गया है। chandrayaan3 के प्रोपल्शन मॉड्यूल में spectropolarimetry of habitable planet earth, ये शेप टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है, ठीक। उसके बाद यहाँ पे कि chandrayaan3 लैंडर में सोलर पैनल्स लगे हुए हैं और जो प्रज्ञा, प्रज्ञान है ये 6 पहियों वाला रोवर, रोवर है। ये भी पूछा जा चुका है एक बार कि कितने पहिए हैं इसमें, 6 हैं रोवर में। तीन लाइन में मेजर ऑब्जेक्टिव आप लिख सकते हैं, to demonstrate safe and soft landing on the far side या south pole of the moon, to demonstrate rover roving on the moon यानी कि रोवर चल करके दिखाएगा उसमें, और इन सीटू साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट जिसमें केमिकल और थर्मल, थर्मल एनालिसिस भी शामिल है। अब चंद्रयान 1 के बारे में लिखा है कि P S L V C eleven से इसको छोड़ा गया था, ठीक है, 22 अक्टूबर 2008 को इसको छोड़ा गया था और इसमें डिटेक्शन ऑफ वाटर और हाइड्रोक्सिल इसको खोजा गया था मून लूनर सरफेस पे। चंद्रयान 2 ये फेल हो गया था, सॉफ्ट लैंडिंग नहीं हो पाई थी। G S L V M K three M one से इसको लॉन्च किया गया था और अब L V M three M four से लॉन्च किया गया है। लैंडर और रोवर क्रैश कर गए थे मून की सरफेस पे, ऑर्बिटर सक्सेसफुली रहा था इसमें और इसने डेटा कलेक्ट किया था। तो देखते हैं सक्सेसफुल होता है कि नहीं, भारत के लिए काफ़ी गौरव की बात होगी। बाकी मून मिशन के अन्य देशों के जो फैक्ट हैं वो भी इसमें हमने लिख दिए हैं, ठीक।